नमस्कार दोस्तों, आप क्राइम देख रहे हैं। बात करते हैं महेंद्रगढ़ की, हरियाणा का महेंद्रगढ़, जहाँ पर छह मासूम बच्चों की जान चली गई। हालाँकि एक्सीडेंट है, लेकिन क्या ये मर्डर केस नहीं है? मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इस केस में एक चौंकाने वाला तथ्य सामने आया। वो शराबी ड्राइवर जो गाड़ी चला रहा था, जब लोगों ने देखा कि वो जिगजैग बस चला रहा है तो उसको किसी तरह बस को रोका गया, ड्राइवर को उतारा गया और उसके प्रिंसिपल को फ़ोन किया गया स्कूल के। और जब प्रिंसिपल को फ़ोन करके बताया गया कि ड्राइवर धुत है नशे में और ये अजीब तरीके से गाड़ी चला रहा है, बावजूद उसके प्रिंसिपल ने कहा कि आप इसको छोड़ दीजिए, ये स्कूल आएगा तो मैं इसकी क्लास लूँगा। लेकिन क्या पता था कि उसके बाद इतना भीषण हादसा होगा जिसमें मासूम बच्चे अपनी जान गंवा देंगे। इस घटना ने शर्मसार कर दिया है, सवाल खड़े कर दिए हैं हरियाणा प्रशासन पर, सवाल खड़े कर दिए स्कूल प्रशासन पर और सवाल खड़े कर दिए हैं ऐसे ड्राइवर्स पर जो नशे के साथ, यानी नशे का सेवन करते हैं और गाड़ी चलाते हैं और लोगों की जान जो है वो एक तरह से कहा जाए स्टेक पर रखते हैं। हमारे साथ आमिर जी मौजूद हैं। आमिर जी, ये खबर आपने देखी और इसका वीडियो जो सामने आया, ये वीडियो देखकर एक तरफ इतना गुस्सा आया वो देखकर वीडियो, और प्लस इतना ज़्यादा मार्मिक वीडियो था वो जिसमें बच्चे पड़े हुए हैं और बुरी हालत में हैं। हरियाणा सरकार ने अब कार्रवाई की है, तो क्या हरियाणा सरकार ने कहा जाए अब एहसान कर दिया कोई कार्रवाई करके?
देखिए चिराग, सही बात है, ये सिर्फ महेंद्रगढ़ हरियाणा का मामला नहीं है, तमाम सूबों में, सभी स्टेट्स में यही समस्या है, यही प्रॉब्लम है कि हमारे स्कूलों में जो वैन्स लगती हैं वो बच्चों को लाने ले जाने के लिए, उनको लेकर जो नियम और कानून बनाए गए हैं उनका पालन नहीं किया जाता है। और ये बात ऐसी नहीं है कि ढके छुपे तौर पर होती है, खुलेआम आप जब सड़कों पर इन वैन्स को, चाहे छोटी हों चाहे बड़ी बसेज हों, उनको चलते हुए देखेंगे तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि वो नियमों का उल्लंघन करते हैं। ख़ासतौर से स्पीड लिमिट की अगर बात की जाए, 40 की स्पीड लिमिट बताई गई है इन सभी वाहनों के लिए जो बच्चों को फेरी करते हैं, लाते ले जाते हैं, लेकिन जाहिर है सड़कों पर आप देखें तो उससे कहीं ज़्यादा स्पीड में दिखाई देते हैं। और ख़ासतौर से इस केस में महेंद्रगढ़ का जो कल का मामला है, इसमें 120 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से वो बस चलाई जा रही थी जो दुर्घटनाग्रस्त हुई। और देखिए कितनी दुखद बात है, हम सभी के परिवारों में, घरों में बच्चे हैं और हम लोग जाहिर है और ज़्यादा ख्याल रखते हैं बच्चों का, क्योंकि बच्चे छोटे हैं, नासमझ हैं, उनके उनको प्रोटेक्शन की, सेफ्टी की ज़रूरत है और हर तरह से ख्याल रखा जाता है घर के अंदर और घर के बाहर। और जो छः बच्चे जिनकी मौत हुई है उसमें से चार एक ही गांव के थे और उसमें से भी दो सगे भाई थे। बारह तेरह साल के आसपास की उनकी उम्र थी और एक ही चिता पर उनकी अंत्येष्टि की गई। बेहद दुखद घटना और इस घटना से अब सबक लेना चाहिए। हालांकि हम हर साल देखते हैं तमाम ऐसी घटनाएं होती हैं एक के बाद एक, जिसमें या तो चालक काबू खो बैठता है अपनी गाड़ी पर, बस पर, या नियमों का साफ तौर पर उल्लंघन करता है। जैसे बहुत सारे
ये स्कूल वाले आमिर भाई इतनी फीस लेते हैं, कोई मैनेजमेंट होना चाहिए कि भाई बसेस आपके स्कूल में कई ऐसे हम देखते हैं स्कूल्स में जहाँ पर हायर की जाती है बसेस। कई स्कूल्स ऐसे हैं जिनकी अपनी बसेस हैं, अपने ड्राइवर्स हैं, सब कुछ मेंटेनेंस वो करते हैं। ऐसे केसेस में जब मोटी मोटी फीस ये लोग लेते हैं तब ये भूल जाते हैं कि बच्चों की सेफ्टी एक शराबी के हाथ में आप दे देंगे।
जी बिल्कुल, और इस ये घटना तो बेहद चौंकाने वाली है क्योंकि वहाँ स्थानीय लोगों ने जब देखा कि ये शराब के नशे में स्कूल बस चला रहा है तो स्कूल बस को रुकवा कर बाकायदा उसकी चाबी ले ली गई। ड्राइवर से कहा गया कि तुमको नहीं चलाने दिया जाएगा। उसके बावजूद जब प्रिंसिपल से बात की की गई और ये शिकायत की कि शराब पीकर गाड़ी चला रहा है, सुबह के आठ साढ़े आठ बजे का वाकया है ये, और उस दिन ईद की छुट्टी थी। कायदे से तो उस दिन स्कूल होना नहीं चाहिए था क्योंकि सरकारी छुट्टी थी, उसके बावजूद स्कूल चल रहा था। पहली गलती जो स्कूल प्रशासन की थी वो ये। लेकिन दूसरी जो सबसे बड़ी गलती वो ये कि प्रिंसिपल ने ग्रामीणों से कहा फ़ोन पर कि मैं इसको कल हटा दूँगा, आज आप इसको चलाने दीजिए। आप सोचिए कि एक शख्स जो ड्राइवर स्कूल बस चला रहा है, चालीस बच्चे उसमें बैठे हुए थे छोटे बड़े, और उनकी सुरक्षा ऐसे इंसान के हाथ में जो अपने होश में ही था।
तो ये तो सीधा सीधा मर्डर का केस है ना, ये एक्सीडेंट थोड़ी है। ये तो आपको पता है सारी चीजें, उसके बावजूद आप ये गलतियाँ करे जा रहे हैं।
बिल्कुल।
प्रिंसिपल के ऊपर तो सीधा सीधा मर्डर का केस दर्ज होना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल। हालाँकि केस दर्ज हुआ है, लेकिन हल्की धाराओं में हुआ है, मोटर व्हीकल एक्ट में हुआ है, नेग्लिजेंस में हुआ है। लेकिन आप बिल्कुल सही कह रहे हैं चिराग, ऐसे मामलों को नज़ीर एग्जाम्पल बनाना चाहिए, उदाहरण बनाना चाहिए लोगों को। और ऐसे तमाम लोग, चाहे वो स्कूल प्रशासन से जुड़े हों या फिर ये बस सर्विसेज दे रहे हों किसी स्कूल को, उनको इस बात का एहसास होना चाहिए कि कितनी बड़ी जिम्मेदारी उनके कंधों पर है और उसी सीरियसनेस के साथ उसको निभाना चाहिए। जहाँ तक नियमों की बात करें तो साफ तौर पर उसमें बिल्कुल क्लियर लिखा हुआ है कि स्कूल बसेस को पीले रंग का पेंट किया जाना चाहिए।
सुप्रीम कोर्ट का डायरेक्शन है तो।
बिल्कुल, वो उसका नाम स्कूल का साफ तौर पर दोनों साइड बस के होना चाहिए, वैन के साथ ही कॉन्टैक्ट नंबर्स होने चाहिए, कितनी संख्या में स्टूडेंट्स अंदर बैठ सकते हैं, बाहर और अंदर ये भी लिखा हुआ होना चाहिए, सीसीटीवी लगा होना चाहिए, जीपीएस होना चाहिए, ये तमाम चीज़ें हैं।
आमिर भाई एक
मुझे नहीं लगता है कि इस बस में ये सारी सुविधाएँ या नियम कानून जिस ढंग से फॉलो किए जाने चाहिए थे वो किए गए हैं।
बल्कि इस बसेस में तो बस के स्टाफ के अलावा स्कूल का स्टाफ भी होता है, यानी कि कोई टीचर की ड्यूटी होती है अगर कोई स्कूल बस से लेकर आ रहा है, या फिर कोई ऐसे नॉन टीचिंग स्टाफ की ड्यूटी होनी चाहिए। इस केस में पूरी तरह से क्या कोई ऐसा शख्स ही नहीं था, कोई टीचर ही नहीं था, कोई समझाने वाला नहीं था, वो पागलों की तरह गाड़ी चला रहा है।
जी बिल्कुल कोई नहीं था, ये बात सही है, कोई नहीं था, केवल ड्राइवर था। और जो चश्मदीद बच्चे जो उसमें से कुछ घायल हुए हैं उनसे भी बात हुई है, तो उन्होंने ये बताया कि उसको जब टोका गया ड्राइवर को तो उसने धमकाया उल्टा बच्चों को कि वो उनके साथ कुछ गलत करेगा या शिकायत करेगा उनकी, और वो चुपचाप बैठे रहें और देखते रहें। और यही हुई, जब उसको रोका गया और उसके बाद प्रिंसिपल के कहने पर छोड़ दिया गया तो उससे मुश्किल से 10 मिनट के अंदर 120 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलाता हुआ वो स्कूल बस ड्राइवर वो टकरा गया एक पेड़ से और उसके बाद बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई। तो ये इससे सबक अब फाइनली लेने की ज़रूरत है और जैसा आपने कहा बहुत इंपॉर्टेंट बात है इसकी सीरियसनेस को अंडरलाइन करने के लिए मर्डर का केस ज़रूर दर्ज होना चाहिए ताकि ऐसे सारे लोगों को अपनी ज़िम्मेदारी का एहसास हो, चाहे स्कूल प्रशासन हो, प्रिंसिपल हो, चाहे तमाम दूसरे लोग जो चलाते हैं।
स्कूल प्रशासन कई बार इस तरह के केसेस में पल्ला झाड़ता है जी हम तो हमने अच्छी बसेस दे रखी है, बसेस की कंडीशन अच्छी है, फिटनेस सर्टिफिकेट है, हमने ड्राइवर्स अच्छे दे रखे हैं। अब कोई अगर शराब पीकर चला रहा है तो हम कब कितना चेक करें? ये भी दलील देता है कई बार स्कूल।
जी बिल्कुल देते हैं और बहुत से स्कूल्स ने तो ये कर दिया है कि वो अब अपनी बसेस नहीं रखते हैं। वो ये कह देते हैं कि साहब स्कूल के बाहर बसेस या वैन्स खड़ी हैं, वो प्राइवेट बसेस चलती हैं, वैन्स चलती हैं, उनके ड्राइवर से आप बात कर लीजिए, हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं होगी बच्चों के लाने ले जाने की। वो बच्चे जब स्कूल के गेट के अंदर दाखिल हो जाएँगे उसके बाद हमारी ज़िम्मेदारी शुरू होती है। तो ये भी गलत
उसके बाद भी तो आमिर भाई कई सारे इंसिडेंट होते हैं स्कूलों में, क्योंकि एक छोटा सा इंसिडेंट इतने सारे स्कूल ये दलील देता है इतने सारे बच्चे हैं, अब एक आध कोई इंसिडेंट हो जाता है तो हम तो बहुत ध्यान रखते हैं, गार्ड्स भी हैं, सीसीटीवी भी है, एक एक बच्चे पर कैसे नजर रखें, तो एक आध इंसिडेंट कई बार होता है और इससे पूरे स्कूल की इमेज खराब होती है अगर देखा जाए तो। और और पेरेंट्स में कितना एक डर पैदा हो जाता है।
इमेज खराब होती है। जी बिल्कुल, और यही वजह है कि बड़े शहरों में या छोटे शहरों में आप दोनों जगह देखें तो माँ-बाप जब तक बच्चे घर नहीं आ जाते हैं तब तक चैन की सांस नहीं लेते हैं, क्योंकि एक फ़िक्र लगी रहती है, एक चिंता घेरे रहती है कि पता नहीं किस हाल में हो।
सही बात है।
और इस तरह की घटनाएँ जब होती हैं तब तो ज़ाहिर सी बात है कि माँ-बाप का जिसको कहते हैं कलेजा मुँह को आता है। लेकिन ये जो बात हमने अभी कही कि मर्डर का केस होना चाहिए, हत्या का केस रजिस्टर होना चाहिए और नज़ीर बनाई जानी चाहिए। अलग-अलग स्टेट्स में जब भी ऐसी घटना हो जहाँ पर साफ तौर पे, जैसे इस केस में एक ब्लेटेंट बिल्कुल खुले तौर पर ये समझ में आ रहा है कि नियमों का उल्लंघन उल्लंघन किया गया है, ऐसे में कत्ल का मामला दर्ज होना चाहिए, उस तरह की एग्जाम्पलरी कार्रवाई होनी चाहिए।
सरकार क्या सोती रहती है, उसको दिखाई नहीं दे रहा सड़क पर बस चल रही है। इस केस में भी ये जो बस थी इसके पास फिटनेस सर्टिफिकेट नहीं था, ये सरकार सो रही थी क्या?
बिल्कुल सर।
क्या पैसा बनाने के लिए सरकार बैठी है? कोई इसमें गलती आमिर भाई ड्राइवर की तो है ही, स्कूल की तो है ही, सरकार भी कम जिम्मेदार नहीं है।
नहीं बिल्कुल, ये तो साफ तौर पर किया जा सकता है और हम देखते हैं, अभी देखिए वहाँ पर कार्रवाई हुई है महेंद्रगढ़ में, वहाँ जो ज़िले के जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के एक सह सचिव थे उनको, उनके खिलाफ उनको निलंबित भी किया गया है, मुकदमा भी किया गया उनके खिलाफ, लेकिन इससे नहीं होगा। ये एक घटना होती है, उसके कुछ चार पाँच दिन तक कार्रवाई सरकार करती है, पुलिस और ट्रांसपोर्ट विभाग के लोग चेकिंग करते हैं, चालान भी होता है गाड़ियों का, और उसके बाद फिर बदस्तूर वही शुरू हो जाता है। तो फिटनेस को लेकर जो मामला है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अहम है और इसको लेकर सख्त कार्रवाई लगातार होनी चाहिए। मैं ये नहीं कहता तीन सौ पैंसठ दिन यही काम ट्रांसपोर्ट विभाग के लोग या पुलिस वाले करें, लेकिन कम से कम हर पंद्रह बीस दिन महीने में एक बार तो वो ऐसा चेकिंग अभियान कर, चला सकते हैं कि फिटनेस अगर नहीं है गाड़ी की तो उसको इम्पाउंड करें, उसको जब्त करें और उसके बाद सख्त कार्रवाई उसी को गलत मानते हुए स्कूल प्रशासन और जो ट्रांसपोर्ट के लिए जिम्मेदार लोग हैं उन, उनके स्कूल में, उनके खिलाफ करें और ये लगातार होते रहना चाहिए कार्रवाई। और ये बिल्कुल सही है कि इस बस का
लेकिन विडंबना तो ये है ना कि होता तो नहीं है ना, ये प्रॉब्लम तो ये है कि ये कार्रवाई नहीं करते हैं। पंद्रह दिन जैसे आपने एक सजेशन दिया, ऐसा नहीं विभाग को नहीं पता, लेकिन उसके बावजूद नहीं होती कार्रवाई। ये हम देखते हैं बच्चे, कई बार हमने ऐसे भी इंसिडेंट्स देखे जिसमें स्कूल में स्विमिंग पूल में बच्चा डूब गया, कई बार ऐसे देखे कि सेफ्टी टैंक, सेप्टिक टैंक में गिर गया बच्चा। तो ये तो ऐसी इंसिडेंट्स हैं जिससे छवि तो खराब होती है स्कूल की, पेरेंट्स में डर पैदा होता है, पुलिस अपनी कार्रवाई करती है जो भी। लेकिन आप ये देखिए कि जब ये, मुझे लग रहा है बहुत सारे माँ बाप ये वीडियो देख रहे होंगे, उनके बच्चे जब स्कूल जाते हैं एक डर का माहौल एक रहता है हमारे मन में कि हमारा बच्चा अभी छः घंटे सात घंटे स्कूल के अंदर है। तो ऐसी सिचुएशन में कोई लॉ नहीं आना चाहिए, स्ट्रिक्ट लॉ ऐसे इंसिडेंट्स के लिए, और स्कूल को बाउंड किया जाए इस चीज के लिए, क्योंकि पैसा मांगते हुए तो वो सोचते नहीं, इतना ही पैसा मांग लेते हैं।
बिल्कुल, और बहुत ज़्यादा फीस ट्रांसपोर्ट की अच्छी खासी फीस, अगर दिल्ली जैसे महानगरों की एनसीआर एरिया की बात की जाए या तमाम दूसरी स्टेट कैपिटल्स, मोटी फीस ली जाती है ट्रांसपोर्ट के नाम पर भी, और माँ बाप देते हैं क्योंकि बच्चों को पढ़ाना है, उनके स्कूल का मामला है। लेकिन इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि दोबारा इस इसके ऊपर बहस होनी चाहिए, लंबी बहस होनी चाहिए, और सरकारों को ये सोचना चाहिए कि ये चीज़ ऐसी नहीं है कि जब कभी कोई बड़ा मामला, कोई दुर्घटना हो जाए तब आप लीपा-पोती करके कुछ लोगों के खिलाफ एक्शन ले करके और कह दें कि साहब अब रूल्स रेगुलेशंस फॉलो किए जाएंगे। इसको बहुत जल्दी जल्दी हर महीने इस तरह के चेकिंग अभियान चलाए जाएं और इस बात की जिम्मेदारी ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट को लेनी चाहिए। ये बात कौन नहीं जानता है कि फिटनेस सर्टिफिकेट जो है वो रिश्वत लेकर, पैसा लेकर दिया जाता है। पुरानी पुरानी गाड़ियां हैं जिनको बहुत सो सी गाड़ियों को सीएनजी में कन्वर्ट करवा लिया है, उनकी फिटनेस दी ही नहीं जा सकती है। उसके बावजूद कई बार कागज़ पे उनको मिल जाती है और बहुत से केसेस में, जैसे इस मामले में महेंद्रगढ़ के मामले में फिटनेस थी नहीं, उसके बावजूद लगातार वो गाड़ी, वो बस सड़कों पर चल रही थी, बच्चों को ला ले जा रही थी और कभी कोई कार्रवाई नहीं हुई।
बिल्कुल सही कहा आमिर भाई ने। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि उन पेरेंट्स का क्या हाल होगा जिनके बच्चे चले गए। मैं तो वीडियो देखकर मेरा तो मतलब आंसू निकला है वो वीडियो देखकर कि कितनी मार्मिक वीडियो थी कि बच्चे इस तरह से खून से लथपथ पड़े हुए हैं, सड़कों पर पड़े हुए हैं और चीख चिल्लाहट का माहौल है वहाँ पर। ड्राइवर तो ऐसा सुना वो कूद भी गया, वो कूद गया।
जी बिल्कुल, वो शराब के नशे में था, लेकिन उसके बावजूद जब बस टकराई है पेड़ से और दुर्घटनाग्रस्त हुई है, ड्राइवर धर्मेंद्र नाम था उसका, कूद कर वो बस से अलग हो गया, उसको कोई ज़्यादा चोट भी नहीं आई है और अब पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है, ड्राइवर को अरेस्ट किया है, प्रिंसिपल को किया है, उसके अलावा दो लोगों को जो उसके लिए जिम्मेदार थे।
ये वीडियो हमने इसलिए बनाई दोस्तों ताकि इस तरह के इंसिडेंट्स में कमी आए, अवेयरनेस फैले, लोग पेरेंट्स भी अगर इसको देख रहे हो तो स्कूल को आप, अगर आप देख रहे हैं कि स्कूल बसेस बहुत तेज़ी से चल रही है, स्कूल में ज़रूर कंप्लेंट करें, ड्राइवर का बर्ताव खराब है, स्कूल में ज़रूर कंप्लेंट करें। और स्कूल को भी चाहिए कि वो जो बसेस यूज हो रही है बच्चों के लिए उनका फिटनेस सर्टिफिकेट ठीक हो, बस बिल्कुल दुरुस्त हो। पैसा आप लीजिए लेकिन सुविधाएं भी दीजिए, क्योंकि आपको जो लैंड मिलती है, जिस जगह पर मैक्सिमम स्कूल बनते हैं जहां लैंड मिलती है वो सरकार देती है ज़मीन, और वो बहुत रियायती दरों में देती है। वो इसलिए देती है ताकि बच्चे जो हैं वो सुरक्षित रहें, उनको अच्छी शिक्षा मिल सके। लेकिन अफसोस, ये इंसिडेंट्स ये बताते हैं कि अभी भी कई स्कूल लापरवाही से चला रहे हैं, अपनी जो शिक्षा प्रणाली उनके यहाँ चल रही है पूरी तरह से लापरवाही है। ये जो घटना हुई इससे कई सवाल खड़े हो गए हैं। हम उम्मीद करते हैं कि इसमें जल्द कुछ एक्शन होगा और हरियाणा सरकार इस मामले में ऐसा एक्शन लेगी जो कि एक नज़ीर बनेगा। ये वीडियो कैसी लगी जरूर बताएगा।